एलो बच्चो टी डवली एस परिवार में आप सभी का स्वागत है तो बच्चो हम लोग अध्याए एक में प्रस्णावली वने तक पूरा कर चुके हैं पिछली वीडियो में तो अब आज उससे आगे करते हैं तो इस वीडियो में हम लोग बच्चों डिसकस करने वाले अंग गडित के आधारवूत प्रमे तता LCM और HCM लैसे और मैसा कैसे निकालते हैं तता गुड़न खंड को किस प्रकार से निकाला जाता है वैसे तो आप जानते ही हैं लेकिन एक ट्री मेथड होता है जिसे कहते हैं तो उसको भी हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं तो चली आईए शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं अंग गडित के आधारवूत प्रमे के किसे कहते हैं यह सब छोटी छोटी चीजे हैं ज्यादातर लोग इसे स्किप कर देते हैं लेकिन आप लोगों को अभाज संख्याओं की घातों के गुड़नफल के रूप में लिखने वाली विधी को अंक गडित के अधारवूत प्रमे कहलाती है तो इसको अभी हम लोग एक्जामपल के साथ भी समझेंगे तो आईए देखिए मत्तब इसका मत्रब यह हो गया कि किसी भाज संख्या यहां की गुड़नफल के बरावर होती है अभी आई एक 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 जामपल लेकर सीच को समझते हैं माली यह एक नब्बे हम संख्या ले ले लेते नायंटी जो की एक भाज संख्या है यह सारी संख्याओं से डिवाइड हो सकता है तो सबसे पहले हम इसको इसका गुड़न गुड़े तरी गुड़े 425 तो देखे इसको अब जब हमने इस प्रकार से इसको लिख दिया या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं त्री बूड़े तिन के लाते निए 5 अब ये जो इसमें तीनों संख्याए औम ये अभाज्य संख्याएं होती है और lc जो भी है इसके घात का और गुड़ा करके लिखते हैं तो इसे ही अंक गड़ीत का अधारवुत प्रमे कहा जाता है ठीक है बच्चों चलिए अब अगले टॉपिक के चलते हैं LCM और HCUP इसके बाद हम लोग सीखेंगे की प्रीमेठर्ण से कैसे गुडुनखंड निकाला जाता है कि आप लोग को वैसे लसा मासर निकालने के लिए सबसे पहले गुडुनखंड में निकालना आना चाहिए तो एक Initially मैं वैसे ज्यादा तर लोगों को पता ही होगा गुड़नखंड कैसे निकालते हैं लेकिन एक बार मैं फिर से आप लोगों को गुड़नखंड निकालना यहां पर बता देता हूं lcm और Hcf LCM को कहते हैं बच्छों लैसा एं पहलए मास की ओसिए माशा का मतलब होता है लगतम समाः और mossa का मतलब होता है महतम समाः ल rozp mlcm को इसको फुल फॉर्म भी अब लोगों को बता देता हूं यह lowest common factor and highest common factor आईए अब इस चीज को कैसे निकाला जाता है इसको एक example के तुरू हम लोग समझते हैं तो आपके बुक से एक example लेता हूँ मैं जैसे आपके बुक में यह और वन ट्वनटे का लैस है और मास हां आपके बोड के परिच्छाओं में जरूर पुछा जाएगा यह फिस्ट्र दो नमबर का पूच्छों दो नमबर में एक प्रिच्छन जरूरा आता है तो इसको सीखना बहुत जरूरी है और आगे भी यह आपको काम आएंगे तो आइए सबसे पहले इसको निकालने से पहले हमें इसका गुढ़न खंड करना आना चाहिए तो देखी बच्चों क्या करते हैं हम इसको गुढ़न खंड करते तो नॉर्मली आप लोग कर सकते हैं अब 72 निकालने के लिए आप लोगों को यहां पर बचा देता हूं वैसे एक बार फिर बहुत सारे बच्चों को आता होगा बहुत सारे बच्चों के लिए नया होगा तो सबसे पहले सबसे छोटी संग्याद इसमें भाग लेकर जाएंग तो यह 18 18 बार जाएगा फिर जितनी छोटी नंबर से यह जितनी बार डिवाइड़ों का उतनी बार करते जाएंगे उसके बाद बड़ा नंबर लेंगे जैसे अब 2 से नाव नहीं कटने वाला इसलिए मैंने 3 ले लिया ठीक है अच्छा यह देखिए अब एक आगया तो य बड़ा चोटा हो जाएगा दो के का तीन गुड़े तीन की पावर में दो अब इसके बाद है आपको 120 120 का गुड़न खंट भी इस तरीके से हम लोग निकाल कर सीख लेते हैं तो एक सो बीस है एक सो बीस में इसमें भी पहले दो से ही लेकर जाना शुरू करते हैं तो यह 60 यह जाए धर फीर दो से लिकर जाएंगे 30 कि फिर दो से लिकर जाएंगे 15 अब इसको थोड़ा से चोटा लिखने के लिए यसे भी लिख सकते हैं दो की गाते तीन और गुड़े तीन गुड़े पांच अब हम लोग लेकिन सबसे ज़्यादा इन दोनों में दो है कोई दिकत नहीं है दो को जो सबसे बड़ी घात वाला होगा या जिसमें सबसे ज़्यादा वाराया होगा उस चीच को लिख देंगे अब ऐसे तीन में करेंगे देखिए यहां तीन दो बाराया है तो इस चीच को यहां पे लिखेंगे और बाकी बाकी में एक एक बार है तो यहां पर लिख देंगे ठीक है बच्छों फिर यहां पर देखे और जो भी बचा हुआ है उसको लिख देंगे दो हो गया तीन तो हमने लिख दिया बस यह 5 बच्छों है तो 5 को भी यहां पर लिख देंगे ठीक है अब इसको जब आप लोग गुड़ा करेंगे तो आपक आपका 6, 72 और 120 का लाइस से 360 आ गया अब हम लोग देखेंगे मासा कैसे निकालेंगे इनका तो मासा मतलब महत्तम समापुआर तो महत्तम समापुआर का निकालने के लिए बच्चों हम लोग क्या करते हैं क्यि जो सब में जो जो अभ़ाज संख्या में जब तोरने के बाद जो संख्या समय कामन होगी केवल ऊसी पूसी संर्ग होको मासा के लिए जैसी में इसमें इसमें ऐउल हो गया देखियेucky यहां से यहां से यहां पर लिए दो고ड़ें है क्या सब में तीन भी है इसमें तीन अगर दो तीन सब में कॉमन होता जैसे तीन गुड़े तीन सब में कॉमन होता तो हम वहां पर थ्री स्क्वार मतलब तीन को दो बार लिखते और पांच देखिए नहीं है सब में या इसमें तो है लेकिन इसमें नहीं है इसमें पांच को नहीं देंगे तो देखिए इसका मैसा आजाएगा छे ठीक है बच्छों आप लोग लेसा और मैसा को निकाल सकते हैं अब प्रैक्टिस कीजिएगा अगर कोई प्रोब्लम होगी तो आप कमेंट करके बताइए फिर आगे उसको करवाया जाएगा अभी इस चैप्टर में एक टोपिक और है बच्छों जिसको आप लोग सायद पढ़ना ना पसंद करें लेकिन मैं एक बर जरूर आप लोगों बता देता हूं ट्री मेथट से जो है ट्री म बेखर से गुडंखंड को एक एक ग्जामपल लेता हूं मैं चोटा सा कि अपके बुक से ले लेता हूं जिससे आप लोगों को भी पढ़ने में आसानी होगी ठीकर बच्छों तो आपके बुक में है एक्जामपल जैसे थ्री टू सेवन शिक्स जीरो इसका गुडंखंड म मैं निकालना है आप छोटा साइब ग्याम पर लेकर वजा सकता है लेकिन ये तर्फ में है तो इस से बरबाते हैं तो पर है सबसे पहले सबसे धोटी एक संक्राहलेते हैं इस में इससे भाग करते हैं जैसे शोटी संक्राहल मतल biography से पहले हम दो से शुरुकारते हैं जैसे गुर्णखण भी करते हैं सेम वैसे तो इसमें दो से भाग देंगे तो क्या आएगा देखिए इससे मैं इसमें लिख दे रहा हूं आप लोग करके देख सकते हैं भाग देंगे तो one six three एक जीरो फिर से वही काम करते जाएंगे चलिए मैं वही करके देख लेता हूं तो दू अट्छ सोल एक अथी करते जाएंगे जब तक दो से जाता रहे तक करते जाएंगे ठीक है हमें देख कर जल्दी लिश्ट देता हूं नहीं तो टाइम जादा लगेगा बच्छों कि अब ही मैं इसको आपको अच्छे से और समझा देता हूं कि देखते हैं पहले मतलब हम लोग क्या लेंगे सबसे छोटी संख्या लेंगे उससे संख्या को इसमें भाग करेंगे जो भी संख्या हमारा आएगा भाग भाग फल उसको यहां लिखेंगे फिर से एक चोटी संख्या लेंगे उसको इसमें भाग देंगे जो आएगा यहां पर लिखेंगे ऐसे बच्छों करते जाएंगे फिर इसका इसमें भाग दिया जो आ बांसे करते हैं से कर के जिस संघ नंबर से होता है वो यहां पर देती है फिर इसके बाद ऐसे फिर यह तीन से भी नहीं हो रहा थे इसलिए हम पांच लेना फड़ा की कि यह 5 के बाद यह से अब हम लोग क्या करेंगे कि यह जो आया है इतना यही आपका गुड़न खंड हो जाएगा, मतलब इसका गुड़न खंड हो जाएगा, बच्चों, दो गुड़ा, दो, एक, दो, तीन, चार, चार बार दो आया है, तीन, चार, तीन, एक बार है, एक बार पांच है, एक बार साथ है, और एक बार तेरह है, इस प्रकार से आप क्री मेथाँ से गुलंखर निकाल सकते हैं इस मेथाँ का यूज तभी करना बच्चों जब प्रम्डी के अप्ट्रूइन लोग प्रस्टावली के सारे कुस्चेंचन हुल जाएंगे आम लोग प्रसनाज़ कर ये अगर हमारे मीडियो अच्छी लग रही हो तो उसे अपने दोस्तों के बाद भी सेयर कीजिए थैंक्यू दोस्तों